नमस्कार दोस्तों गंगोत्री एग्रीप्रो में आपका स्वागत है और इस वीडियो के माध्यम से हम आपको दिखाने जा रहे हैं एक आईसी मल्टी परपस कटिंग मशीन जिसको वेजटेबल कटर या ओनियन चली कटर या फिर कोकोनट कटर भी कहा जाता है क्योंकि इसका काम ही ऐसा है कि इसमें कोई भी प्रकार की सबजिया और अन्य चीजे बड़ी आसान इसे कटिंग कर सकते हैं जैसे कि टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, अदरक, लेसुन और अन्य प्रकार की सबजिया साथ में सूखा नारियल भी आप इस मशीन के जरीए बड़ी आसान इसे कट कर सकते हैं यह मशीन फूड ग्रेड स्टेंलेस सील से बनी है इसमें दो मॉडल्स आते हैं, एक एचपी और दो एचपी मशीन के साथ चार प्रकार की जालिया आती है जिसे आप चेंबर में लगा कर बारीक या मोटी कटाई कर सकते हैं चोटी जाली में आप अद्रक लेसुन जैसी चीजे बारीक कर सकते हैं उसी हिसाब से बाकी जालिया भी बारीक या मोटा साइस तै करती है तो चलिए मशीन का डेमो एक बार देख लेते हैं अगर आप किसी प्रोसेस के लिए सूखे नारियल के बारिक टुकडे करना चाते हो तो यह मशीन बड़े आसान इसे आपको करके देगी जैसे कि हमारे पास तेल एक्स्ट्रैक्शन की मशीन है और उसमें नारियल के छोटे टुकडे डालने होते हैं अगर आप हातों से कटिंग करेंगे तो आपको काफी समय लग जाएगा लेकिन यह मशीन वही काम मिंटों में कर देगी विडियो के इस भाग में हम प्याज की कटाई कर रहे हैं मशीन में एक घंटे में लगबग 40 से 50 किलो की कटाई हो जाएगी वो भी बिलकुल आसानी से अगर आपका केटरिंग का बिजनस हो होटेल या रेस्टारंट है या फिर आप कोई फूड प्रोसेस यूनिट चलाते हो तो आपके लिए यह मशीन बहुत काम आएगी आप देख सकते हैं कि कैसे घंटों का काम मिंटों में हो रहा है प्याज के साथ साथ आप देख सकते हैं इसमें कोई भी सबजिया चॉपिंग कर सकते हैं जैसे कि हम अभी बैंगन की चॉपिंग कर रहे हैं इसी के साथ आप गाजर, मुली, गोबी, पत्ता गोबी, आलू, आदी की भी बड़ी आसानी से चॉपिंग कर सकते हैं यह मशिन घरेलू बिजली पर चलेगी कोई ज़्यादा आवाज नहीं या कोई शोर शराबा नहीं सिर्फ बढ़िया से कटिंग कोई भी शादी या बड़े फंक्शन के लिए सबजी या फिर दाल बनानी हो तो उसमें टमाटर ज़रूर लगेंगे तो उसे काटने के लिए अब एक्स्ट्रा लेबर की ज़रूरत नहीं लगेगी आपके 10 लोगों का काम अकेली या मशिन संबाल लेगी जिसमें आपको तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको कोई सवाल हो या मशिन की किमत आपको जाननी हो या मशिन खरीदनी हो तो आप नीचे दिये गए नंबर पे हमें संपर करें आपकी सहता करने में हमें खुशी होगी धन्यवाद